kajal maximum लोग लगाते हैं, लेकिन मैं kalpana Jain एक ऐसे kajal का रिव्यू कर रही हूँ जो कि smudge फ्री है, waterproof है, 10 आवर मिनिमम लॉन्ग लास्टिंग है, आँखों में इंटेंस कलर देता है, इसका टेक्सचर क्रीमी टेक्सचर है और ये eyeliner और kajal दोनों की तरह यूज़ किया जा सकता है। ये kajal जर्मनी मेड है और ऑप्थेल्मोलॉजिकल टेस्टेड है। ये kajal है Modicare का kajal। आइए इसका मैं प्रैक्टिकल आपको डेमो दिखाती हूँ। Waterproof and smudge proof दिखाने के लिए मैंने अपने हाथ पे इस kajal को स्केच कर लिया है। अभी मैंने उसे सेट होने छोड़ दिया है। तब तक मैं आँखों में इस kajal को लगा के दिखाती हूँ। ये काफ़ी क्रीमी है जो कि वन स्टेप में ही आइज़ में अपना क्रीमी टेक्सचर दे देता है। इसके बाद इस kajal को हम मैं लाइनर की तरह भी लगा के दिखा रही हूँ, लेकिन लाइनर की तरह अगर हमें लगाना है तो कोई भी kajal जो कि kajal और eyeliner दोनों का काम करे या आपके पास आई पेंसिल्स हो तो उसके लिए बेस सही होना चाहिए, क्योंकि कई बार आईज़ की जो स्किन है वो ड्राई होती है या रिंकल्स होते हैं तो उस कंडीशन में वो ठीक से चल नहीं पाता। इसके लिए हम पहले कोई भी क्रीम लगा लीजिए या आप मेकअप बेस आप यूज़ करते हैं तो वो लगा लीजिए। इसके बाद आप eyeliner को लगाइए, इससे आपका जो kajal वाला लाइनर है ये बहुत ईजिली लग जाएगा। आप देखिए मैंने दोनों आईज़ में ये कंप्लीट कर लिया है। अब मैंने हाथ पे जो लाइन स्केच की थी इसको मैं दिखाती हूँ, ये कितनी waterproof और smudge फ्री है। देखिए ये 2 मिनट के अंदर सेट हो गई है और अब मैं इस पर पानी डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं मैं कितना सारा पानी डाल रही हूँ, उसके बाद भी kajal ख़राब नहीं हो रहा है, यानी कि ये kajal waterproof है। अब मैं आपको smudge फ्री दिखा रही हूँ। एक टिश्यू पेपर लीजिए और उस पर टैप कीजिए। हमेशा इसको टैप किया जाता है, रब नहीं किया जाता। और आप देखिए यहाँ पर कोई भी ब्लैकनेस नहीं आई, यानी कि ये smudge फ्री भी है। ये kajal आँखों के लिए बिल्कुल सेफ़ है क्योंकि ये ऑप्थेल्मोलॉजिकली टेस्टेड भी है। ये प्रोडक्ट मेरे पास बाइंग के लिए हमेशा रहता है। फिर भी आपको ये वीडियो जो भी भेज रहा है प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी के बारे में आप उससे पता कर सकते हैं।